आज टीजीटी के टॉपिक को, कोई physics किसी टॉपिक को कैसे ऑब्जेक्टिव सॉल्व करें, थ्योरी पढ़ के उस पर बता दे रहे हैं। आप लोग उसकी स्टडी कीजिएगा और उस पर ये कोई ज़रूरी नहीं रहता है कि फिक्स्ड ऑब्जेक्टिव आता है, लेकिन थ्योरी कौन का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो कोई भी ऑब्जेक्टिव आप डील कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि physics में एक टॉपिक है जिसका नाम है friction, लॉ ऑफ मोशन में आता है ये friction. तो ये पहली बात है कि ये इसके बारे में जानिए। जैसे किसी चीज़ पर लेख लिखते हैं तो उसी टाइप से इस पर लेख हम लोग जानें कि पहले क्या है, ये friction क्या होता है सो देख लीजिए। friction पहली बात है कि friction नज़र नहीं आता है, है ना, friction नज़र नहीं आता है। जैसे आप मान लीजिए कि आ, मेरा दो दोस्त हैं, हम और मिस्टर ए और मिस्टर बी दोनों दोस्त हैं। अब बहुत दोस्ती है दोनों में, दोनों में दोस्ती हो गई है, कांटेक्ट हो गया है दोनों। उस समय friction पता चलता है। जब तक दो बॉडी कांटेक्ट नहीं होगा तब तक friction जो है पता नहीं चलेगा, गुण पता नहीं चलेगा। जैसे हम जाते हैं लड़की देखने या लड़का देखने, जो सवाल लोग कर देता है कि लड़का नेचर में कैसा है, चाहे वो कैसा है, ये पता नहीं चलेगा ऐसे, जब तक कि उसके कांटेक्ट में नहीं जाइए। जब कांटेक्ट में जाइएगा तब पता चलेगा कि उस लड़के का नेचर क्या है। यानी उसी उसी नेचर में एक टर्म आ जाता है friction. अब friction टर्म क्यों आ जाता है? अगर मान लीजिए कि मिस्टर ए या मिस्टर बी में दोनों का दोनों सेल्फिश है, एक दूसरे को सेल्फिशनेस में दोस्ती हुआ है, तो क्या हो सकता है आगे चल के वो friction हो जाएगा, वही माने झगड़ा, friction. तो ये पहले पता था? नहीं पता था। यानी ये वो क्लियर हो गया कि friction एक प्रॉपर्टीज है, और ये प्रॉपर्टीज कब आएगा? जब दो बॉडी कांटेक्ट होगा। देखिए दो पॉइंट हो गया, पॉइंट आपको याद रखना है। जिसको बॉक्सिंग वॉक्सिंग होता है तो उसमें पंचिंग लोग कहता है कि पंच, तो यहाँ भी एक पंच है। पहला हुआ कि friction एक प्रॉपर्टीज है जो दिखाई नहीं देता है, और वो कब होगा दिखाई देगा, चाहे कब उभरेगा, अपने को नकाब या घूंघट कब उठाएगा, जब दोनों एक दूसरे में कांटेक्ट में जाएगा। इसीलिए friction के डिफिनेशन में लिखा गया है कि friction is is a properties property. Friction एक गुण है जो क्या करता है। अब मान लीजिए झगड़ा हो गया, दो आदमी में friction हो गया, मनमुटाव हो गया, तो पता चुप आप चुपके से उधर है उधर है, दोनों एक दूसरे के, एक पूरब तो एक पश्चिम, तो क्या हो रहा है? Friction is a properties which opposes opposes Properties which come into play, come into play खेलने आ जाता है। बिटवीन, बिटवीन हमने बोला है contact, between contact surface, surfaces of two bodies. और दूसरा काम क्या करता है, and opposes, opposes the relative motion. Relative motion का मतलब हुआ कि दोनों ही को, दोनों ही को गति में फर्क पड़ेगा। और एक बात याद रखिए, क्लोज्ड है ना। अब जैसे मान लीजिए कि जो बहुत मिस्टर ए मिस्टर बी के बहुत क्लोज दोस्त हैं और वो दोस्त नाराज हो जाए तो दूसरा बी जो है जब तक वो मानेगा नहीं तब तक वो टेंशन में रहेगा। तो अब मिस्टर ए फीमेल है और एक मेल है तो क्या होगा, नहीं माना तो क्या होता है, छत पर से कूद गया या मर गया, ये friction में ही होता है। ये friction यानी दो दोनों क्लोज है, एक दूसरे को पर निर्भर है, बहुत चाहता है और उसमें से एक नाराज हो गया किसी कारण से, अगर वो मान नहीं रहा है, मनाने की कोशिश है, नहीं मानता है तो उसमें वो गलत रास्ता चुन लेता है। ये friction भी खतरनाक चीज़ है वो, इसलिए स्मूथ रहना चाहिए friction. अगर एक सरफेस रुखड़ा है तो दूसरे सरफेस को क्या होना चाहिए, चिकना होना चाहिए। तो आजकल आज के दुनिया में friction बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो कह दिया कि धक्का क्यों मारा जी, तो ये नहीं कि गलती से लग गया, नहीं मानने का, हाँ लग गया तो क्या करोगे, हो गया झगड़ा, तो दैट इज़ friction. यानी friction को हटाने के लिए कि कभी friction नहीं आए दो बॉडी के बीच, तो एक बॉडी के सरफेस को चिकना होना चाहिए अगर एक रफ है तो, और दोनों रफ है तो friction ज़बरदस्त आएगा दोनों में। चलिए पहला पॉइंट इसमें आपको मिल गया कि पहला पॉइंट मिल गया कि इसका जो है सो कि friction एक प्रॉपर्टीज है जो दो कांटेक्ट बॉडी के बीच में आ जाता है। तो अगर मान लीजिए कि किसी ने ऑब्जेक्टिव पूछ दिया कि बताइए कि दो बॉडी है और दोनों को अलग किए हुआ है तो इसमें दोनों में friction है, तो अब लड़का बोल दिया कि है नहीं, जब तक कांटेक्ट नहीं होगा दोनों में जब तक friction नहीं होगा। जैसे, जैसे रोड चिकनी है, रोड देखे हैं, देखे होंगे आप लोग, रोड चिकनी है तो टायर को रुखड़ा बना दिया जाता है, अगर वो चिकना वो चिकना तो friction जीरो, यानी एक तरफ friction लाया जाता है। रोड चिकनी है तो टायर में जो है सो कटिंग कर दिया जाता है कि जिसके रोड टायर भी चिकना ये भी चिकना तो friction जीरो, तो एक्सीडेंट हो सकता है। अब देखिए पहला पॉइंट हो गया कि friction डिपेंड्स, निर्भर करता है, depends on the nature of surface, surface के नेचर पर डिपेंड करेगा। यानी for smooth surface, surface friction is less and for rough surface friction is high. अब आ जाइए इसमें, अब आपको मालूम हो गया कि friction एक प्रॉपर्टीज है, तो प्रॉपर्टीज का मेजरमेंट होना चाहिए। तो physics तो द मेजरमेंट पर डिपेंडेंट है। जैसे इनर्शिया को मेजरमेंट किया था न्यूटन का सेकेंड लॉ ने, यहाँ किसने मेजर किया, उसको हम लोग कहते हैं लॉ ऑफ friction. इसमें क्या है कि एक दो बॉडी है, एक बॉडी का ये सरफेस है और दूसरा बॉडी इस सरफेस पर मूव कर रहा है, ऐसे वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है और इस डायरेक्शन में, तो नेचुरल सी बात है कि इसका जो friction होगा यहाँ पर इस डायरेक्शन में एफ लगेगा, तो एफ के पैरेलल कर दिया हम। और इस बॉडी का जो है वेट नीचे काम करेगा और न्यूटन्स के थर्ड नियम से नॉर्मल फोर्स ऊपर काम करेगा। तो लॉ ऑफ friction में कहा गया कि frictional force, force directly proportional to normal force, यानी ये अगर एफ है ये प्रोपोर्शनल टू एन है, तो इसको अगर कांस्टेंट लेंगे तो म्यू, ऐसी कांस्टेंट यही मेजरमेंट हो गया, यानी ये म्यू जो हुआ इसको सीधे friction कहते हैं या कोफिशिएंट ऑफ friction कहते हैं। और आप जानते हैं कि ये भी फोर्स है, ये भी फोर्स है, तो it is a numerical value, it is a numerical value, so it has no unit and no dimension.
न ये यूनिट रखता है न ये डायमेंशन रखता है, क्योंकि दोनों फोर्स का रेशियो है। अब यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आ गया जो आपको यहाँ समझना है कि यहाँ फ्रिक्शनल फोर्स है, किसके कारण आया है? friction के कारण। ये और देखिए फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट काम कर रहा है, तो आपको अभी बताया ना कि अगर friction आ गया और वो friction रिड्यूस नहीं हो रहा है तो उसमें जाके छत पर से कूद जाता है, आत्महत्या, या झील में कूद गया या कुआं में कूद गया। कौन ले जाता है? नेगेटिव फोर्स। ये friction के कारण जो होता है, सो वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि उसे पता नहीं चलता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, हम्म, वो चीज़ दिखाई नहीं देता है। जितना क्लोज रहता है उसी में ही आएगा, ये नहीं कि ऐसे ही मिल रहे हैं जुल रहे हैं उसमें friction नहीं आएगा। वेरी क्लोज्ड एकदम, देखिए यहाँ बहुत क्लोज्ड में। अब इतनी छोटी सी चीज़ है, अब इस छोटी सी चीज़ पर कितना ऑब्जेक्टिव बनेगा ये आप सोच नहीं सकते हैं। तो इसके लिए आपको ऑब्जेक्टिव पकड़ लीजिए, इसे दो टेबल को याद रखिए, एक तरफ दीजिए friction और एक तरफ रखिए फ्रिक्शनल फोर्स। फोर्स ये आप जान रहे हैं कि फ्रिक्शनल फोर्स जो है एफ बराबर है म्यू एन, और म्यू एन यानी म्यू एम जी है। तो जरा सा देख लीजिए इसका friction, इसके बारे में कहा गया है कि it's depends on nature of surface, surface के नेचर पर डिपेंड करता है। इस ये भी देख लीजिए, it depends, it depends on the surface of nature, यानी सरफेस ऑफ नेचर चिकना है तो फ्रिक्शनल फोर्स भी कम होगा और friction भी कम होगा। दूसरा बिंदु देखिए, it's not depends on the mass, mass ये मास पर डिपेंडेंट नहीं है, not depends on the mass. ये क्या है? It depends on the mass. देख लीजिए फ्रिक्शनल फोर्स मास पर डिपेंडेंट है, ये एक मास पर डिपेंडेंट नहीं है। ऑब्जेक्टिव में बराबर ही ये क्वेश्चन पूछता है। जैसे कह दिया कि कोई रिक्शा वाला ठेला वाला ठेला चलाते हुए ले जा रहा है और टायर और रोड के बीच में उसको कुछ friction है, कोई भी friction, और एक लड़का दौड़ते दौड़ते वो ठेला पर बैठ गया तो बताता है कि रोड और टायर के बीच में friction क्या होगा, increase, decrease, remain constant, none of these. तो remain constant, friction remain constant, क्योंकि मास से इंडिपेंडेंट है, लेकिन फ्रिक्शनल फोर्स चेंज कर जाएगा क्योंकि मास बढ़ गया तो फ्रिक्शनल फोर्स भी बढ़ गया। इस चीज़ का ध्यान देना है क्योंकि इसी में ज़्यादातर स्टूडेंट होता है। चलिए तीसरा, it's does not depends on the direction. ये डायरेक्शन पर डिपेंड नहीं करता है। इनसे मिलिए, इट डिपेंड्स ऑन डायरेक्शन। कैसे डिपेंड करेगा? It, it is always, always opposite to the motion. Motion के विपरीत होगा, लंबवत नहीं होगा, विपरीत होगा। विपरीत यानी पैरेलल होगा, मोशन के जिस दिशा में होगा यानी 180 डिग्री कोण पर बनेगा। चौथा देखिए, it does not depends on the area of contact surface. ये कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया से इंडिपेंडेंट है, तो ये भी जो है it does not depends on the area of contact surface. It does not, does not depends on the surface of, does not depend on the value of G. Value of G से ये डिपेंड नहीं है। It depends on the value of G. ये वैल्यू ऑफ G पर डिपेंडेंट है, यानी अर्थ पर कुछ और होगा, चंद्रमा पर कुछ और हो जाएगा। वहाँ फ्रिक्शनल फोर्स क्या होगा वहाँ से पता चल रहा है। ये पांच पॉइंट हैं जिससे आप समझ गए होंगे कि ऑब्जेक्टिव इस पर कैसा आ सकता है।